निकले हैं दिलों से नफरत को मिटाने, इंसां को महबत का ये पाठ पढ़ाने, बन जाएगी दुनिया जन्नक का नमूना, गाते रहो यारो, उल्फत के तराने खाले हैं, जाएगा ले एंसाओ लारो, 欥का हैं, भाष वारो, उल्फत।।। के वाले हैं, आ रहो य enable मूब ये कले खाते हैं, आ कर दो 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 बपल कर देजए कर दो भाल कर दिए जुजल जुदां धर ढूई हम च ईा जुजए जुदार जुदा है रानाचीक आगे! शिकार पर! शिकार आगे! शिकार प्रावीक के आगे! शिकार प्रावीक! हुमे कर अपनाचीक! कर दे हो फिकार आगे! कर दिकार दी तो चारा है अज्या है! कि अचिछ गया है कि अपने शिकार हाथ से जाने दिया वो भी जकमी अब वो बहुत खतरनाक हो गया है दोके से हम पर भी हमला कर सकता है इस जखमी जानवर को खुटने पर रेंखते हुए देखकर मुझे एक बात याद आई कि दुश्मन को कभी जान से नहीं माना चाहिए उसे इसी तरह जखमी करके छोड़ देना चाहिए ताकि जब कभी उसके खाओ में टीस उठे तो हमें याद करके सिंदकी भर कांपता रहे आपका इशारा आपके दुश्मन सूरजभाण नाम मत रहो से उसका नाम सिर्फ हम लेंगे और वो भी उसे मिठी में मिलाने के बाद ताकि परहे चाहिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ अब वाल प्याव करे अए दो औरए कर दो खॉड़ कर दो खुड़ और फॉड़ पॉड़ कर दो घड़ कर दो दो पुष्ट सेयर देया कैसा काटा है कुट्टे ने लड़की ओ कुट्टा नहीं जीता था हाँ हाँ हम जानते हैं हम इसी जंगल में रहते हैं और ऐसे जानवर को कुट्टा ही कहते हैं अब यहां बैठे-बैठे क्या उसके वापस अनिक अंतिजार कर रहे हो चलो उठो हमारे साथ चलो हमारा खर पास ही में है तुम्हारे घाओ की दवादारू करनी पड़ेगी नहीं हम डॉक्टर के पास जाएंगे कैसे आदमी हो तुम आधी रात को डागदर कहा मिलेगा और वहां पहुंचते पहुंचते कहीं तुम उपर पहुंचके तो सुनो देखो हमें जादा बात करने वारे लोग पसंद नहीं है चलो अब उठो हमारे से चलो चल्दी उठो चलो बहादुरी दिखाने का मज़ा मिल गया बहला बताओ कोई बात हुई आधी रात तो कोई जंगल से गुजरता है क्या चलो गुजरना पड़ भी जाए तो गारी नहीं रोकता अगर गारी रोकनी भी पड़ जाए तो उससे नीचे नहीं उतरता मान लो नीचे उतर भी गए तो हाथ में हत्यार तो होना चाहिए अगर हत्यार ना भी हो तो कम से कम होशार तो रहना चाहिए न हाँ इसमें इतना हसने की क्या बात है चलो हम तुम्हें दवा लगा देते हैं तुम बहुत बहादर और प्यारी लड़की हो तुमने हमारी जान बचाई और अब सेवा भी कर रही हो लेकिन अभी तक अपना नाम नहीं बताया हमने तुमसे तुम्हारा नाम पता पूछा नहीं पूछा ना बस तुम्हें मुसीबत में देखा तो सोचा पल्लवी इनकी मदद करो वैसे हमें अजनबियों से जान पर चान का कोई शौक नहीं है पल्लवी को तो सभी जानते है तो तुम्हारा नाम पल्लवी है, बहुत अच्छा नाम है, अच्छा पल्लवी ये बताओ, कि हम तुम्हारा शुक्रिया किस तरह आदा करें, अगर तुम वक्त पर नहीं आ जाती न, तो चीता तो हमारी ज्ञानी ले ले था, हमें उसकी चिंता नहीं थी, हम तो ये सोच के घ कर जाता न, तो तुम्हारे बाल बच्चों का क्या होता हूँ, अरे अरे, कहां जा रहे हूँ, भई घर जा रहा हूँ, फिर वही बात, इतनी रात करें, कमाल के आदमी हो, अरे चलोगे फिरोगे तो खून निकलेगा, कुछ समझते ही नहीं हो, देखो पर लोई, एक तो त मज गया, तो बैठो और आराम करो, हमें नीन दा रही है, ठीक है, जैसा तुम कहती हो, तुम्हारी बात तो मानने ही पड़ेगी, हे भगवान, एक मिनट भी चुप नहीं रह सकते, पता नहीं कैसे अतनी बर-बर कर लेते हो, मैं तो जरा सा बोल लू, तो मेरे जबड़े द झार, तो मेरे एक बामकी स्था जर्य, तो मेरे बिलिया, थो तुम्हारी, पादू, तुम्हारी, दालो, विह है नीन फ जिजाजी बंदुक कहा रखी है अरे मेरी जोरू के इडियेट भाई डाकू नहीं डाकू अच्छा हुआ अगर डाकू आते ना तो मेरे हाथ से बचते नहीं मैं तो उनको तक्वास बंकर अरे तू तो काहों से भी बह रहा है अकल से भी पैदल है जाच इठी लेकर आ मिट्टी क्या जिजाजी को लगाना है मिट्टी मिट्टी लेकर आ चिठी ये बोल रहे है मिट्टी आमारा खांदा निया इस है बाप रे तुम्हें ये नमूना कहां से मिला हुआ है किसे दिन भगा दूंगा साले को है Türkiye आई है आई है ड़े दिनों के बाद चिठी आई है जरा मुझे भड़ ही सुना हो किसकी चिठी की जिए राजा की आविर तक मेरे शादी परण ये भाजय वालानी चिठी बेश दित्हि दित्त वहागा तो यहां से भगा दूँ नहीं नहीं पर यह तो क्या लिखा है मेरे राजा नी यह ममी हाई डैड मैं ठीक हूं अश्ब ठीक हुए मेरी पढ़ाई खूब जोरों से चल रही है इस साल भी फस क्लास आने वाली है मा तेरी बहुत याद आती है जल्दी ही घर आने वाला हूं जहे जी मामा के कान अब भी बहुत बज़ते हैं और बाकी सब ठीक है उल्लू का पठा डैडी को सिरफ हाए आने तो इसे बताता हूं के बाप क्या चीज होती है बहुत बुरी चीज होती है कबिलदास कहते है पाप करने वारे नरक में जाते हैं अरे तू नरक में कब अगर देज में मुझे यहां न लाती तो मैं भी राजय की तरह कॉलेज में जाता कुट्ता पढ़ता मार और मार और मार और मार इतनी मालिष तो मुझे गरम होने के लिए चाहिए थी अगर हुआा और अपर अगर यह क्या बत मिजी है यह देखिए इंस्पेक्टर साब यही है वो मौत का सौधागर जो हमारे कॉलिज में ड्रक्स पेचता है और हमारे लड़कों को बरबाद करता है लड़के कि हां तो दोस्तों आज राजा से आगे निकलने का चांच है कि एक देखते हैं अगा दिखाता है हुआ है कि हुआ है कि राजा को सिर्फ प्यार से जीता जा सकता है तक्रार से नहीं कमान फॉलो में कर अजा जाज करोम है कर नहीं सर्छ्ват कर दोगरा से घा जार म सरफsky कर प्याइब दोर्प qब कर आविय कर दोर्पर चाश्डिपाद कर दोर्पक्स मर गए, फुलन देवी करल्स, क्या ट्रेडी, लगता है शिकार आ रहा है आज इन बंदरों को गुलाटी मानना भुला देते है एक्स्क्यूज में, मिस्स, रास्ता रोको मैंने कहा देवी जी कान से रोई निकालिये बड़ी अच्छी कलाकार है तस्वीर तो मेरी अच्छी बनाई है मगर बदन अपनी बुज़ूर्गों का क्यों लगा दिया आपने तुम्हारी गुस्ताखी ने हमें गुसा दिलाया है और हम गुसा दिलाने वाले को सजा जरूर देते हैं लड़कियों के हाथ शिंगार के लिए होते हैं चक्टानों से ठकराने के लिए नहीं वैसे तो हम पर आठ उठाने वाले का हम Bachelor देते हैं मगर लड़कियोंपर हाथ उठाना मर्दों के शान के खिलाफ है इस लिए हम तुम्हें माफ करते हैं चलो रास्ता साफ करो मर्दों तो रास्ते के रुकावटें से क्यू डरते हो ये बात है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह कर तब तो मैं पहले भी दिखा सकता था मगर तुम्हारे घमणने तुम्हारे दोस्तों का नुक्सान करने पर मजबूर कर दिया यह तो अच्छा हुआ कि यह आटलस की साइकलें थी वरना चूर-चूर हो जाती कि आइंदा किसी मर्द से टकराने से पहले यह सोच लेना कि तुम एक लड़की हो कमजोर लड़की और हां आइंदा मेरा रास्ता रोकने की कोशिश की तो रास्ते से हटा दूगा मेरा नाम राजा है राजा देखा मदू तुम्हारे जिद ने हमारा नुकसान भी कराया और हमारी बेज़ती भी हाँ यार वो लड़के हैं उन से टकराने में हमारी जीत नहीं हो सकती ओ शाट आप तुम लोग क्या समझती हो मैं हाल कर खामोश पैठ जाओंगी मैं भी तुम लोगों को दिखाओंगी कि अपनी बेज़ती का बदला कैसे लेती हूँ मैंने भी चूडिया नहीं पहन रखी है आए सुन्दर बालिके जिस कहावत का आपने अभी अभी प्रयोग किया है प्राय पूर्शों के प्रयोग में आती है भाई दिवेज, आएम विश्वे सुरना तुर्वेदीज, फ्रॉम मतुरास, दबर्थ प्लेस अव लॉर्ड कृष्णा, यू नोस। आपके विध्याले में, हिंडी विभाग में अध्यापक के पज़ पर नेउक ठोकर आया हूँ, तुर्वेदीज तो फिर याँ क्या घास खोदने आया है, जाकर क्लासेज में लेक्चर दीजिए परंतु बालिके, मेरी एक समस्या है, जिसका विवरण जब मैंने प्रिंस्पल सहाब के सामने किया, तो उन्होंने मुझे आपके पास भेज दिया, अब आप ही मेरी समस्या का निवारण करें ओलिये, मान न मान मैं तेरा महमान यू नोज, कल भगवान स्री कृष्ण का जनम दिन है, अर्थार्थ, बिर्थडेज, मैनी मैनी रिटेंद अब देज तू हिम, मेरी इच्छा है, कल उनका जनम दिन अपनी कॉलेज में बड़ी धूमधान से मनाएं तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं? helps and aids, हमने बहुत विचार के बाद निरने लिया है, कि मैदान में दही हांडीज बांधी जाएं, रात भर भजन कीरतन करें, और प्राते काल दही हांडीज को तोड़ दिया जाएं वोट फन्स, हाउज बाई आइडिया था, ब्यूटिफुल्स, ब्यूटिफुल्स थीक है दिवेदी जी, जितने वेद है उतने वेदी जी, लेकिन गोविंदा पर लड़के मटकी फोड़ते हैं तो क्या आपके पास लड़के नहीं हैं, मेरा मतलब है आप अपने लिए लड़कों का प्रबंध नहीं कर सकती, मेरा मतलब इस आयूजन के लिए सूचिये, सूचिये पंडी जी इंतजाम तो हो जाएगा लेकिन आपको पास वाले कॉलेज में जाना पड़ेगा लड़कों को इनवाइट करने आइडियाज, मैं सीधा उस कॉलेज में निमंतन देने जाता हूँ तब तक आप लोग यहां के अरेंजमेंट्स कर लें गुडबाय, गुडबाय, गुडबाय फिर मुसीबत को दावत दे दी, वक्त को आने दो फिर पता चलेगा, मुसीबत किस पर आएगी पीज एम के सास्त्री कम एन प्रणाम हो दै में पर उपूरे रफियर नार नहीं नारीन जिसा म।ुन कंद offerings काम. एपलीजेर आं त माकार्टा रुदनेंटा़ं कर पीसा घूलेश। अपजिक पंतिक-पी-जि históरुट thyра आनलने शास्ट्रीजी अमारा अभिप्राय नहीं मतलब हम यहां पढ़ने नहीं आए हैं अरे हम तो स्वयम अध्यापक हैं नमस्कारम कोई बात नहीं हमें कुछ लड़के चाहिए कल हमारे गर्ल्स कॉलेज में उनकी आवश्यक्ता पड़ गई है हम अपना बॉइज आपका गर्ल्स के लिए नहीं दै सकता है अपना मूस है अपने गल्स के लिए हमारे बॉइज मांता है वेंगटेश्वरा नहीं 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 शात्री जी यह उत्तरदक्षिन की गढ़बढ हो गई है आप हमारी बात नहीं समझे यू नोज कम्यूनिकेसन गैप अभी हम सीधी सीधी बात करेंगे तब आपको समझ में आएगा यू नोज कल लॉड किष्णाज का बर्थ देज है यस और नो यस सै आई कम फ्रॉम लॉड किष्णाज बर्थ प्लेज यू नोज मधूराज यस और नो कल हमारे कॉलेज में वही फंक्शन से और कॉलेज गैल्स का है दही मटकी स्टोडने के लिए बॉइस की आउशकता है यस और नो तो हम आपके कॉलेज के बॉइस को इन्वाइट करते हैं यस और नो तो पहले से बॉलना मंगता है कितना गड़बड करके आपने अमरे कितना टाइम वेस्ट किया ओके आपका गल्स के लिए आमरे बॉइस कल तयार रहेगा थेंक्यूद वेलकम्स वेलकम्स ठीक है क्या देखो मधू और उपर और उपर बांदो अरे क्या कर रही है मधू मट की आसमान पे मानेगी क्या अगर इतने उपर से कोई गिरा तो उसकी एक भी हडी नी बचेगी यही तो मैं चाती हूँ मैं जानती हूँ वही हीरो बनने की कोशिश करेगा बस उसकी हड्यों का सुर्मा बन जाए फिर देखते हैं तुम लोग जल्दी तयार हो जाओ वो लोग अभी आते होंगे वीर्जेश वीर्ण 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल कितना सुन्दर आयोजन हुआ है मैं बोला थाने आपको कोई प्राब्लम नहीं आगा बालिके कुष्ण करहिया का तेलक करो एक मिनट राजे अगर डर लगता है तो हम हांडी थोड़ी नीचे करा देते हैं वहां तक एक मर भी बहुत सकता है लेकिन तुम पर महरबानी करने की एक शर्त है सबके सामने हमारे कदमों पर अपनी उची नाक रगड़ों जब तक हम मना न करें शर्त मंजूर है शर्त हारजीत के लिए लगा जाती है महरबानी के लिए नहीं शर्त ये होनी चाहिए कि अगर हम हांडी नहीं फोड़ पाई तो नाक हम रगड़ेंगे लेकिन अगर हमने हांडी फोड़ दी तो नाक तुम रगड़ोंगी सona चलो चलो जीतेगा वो ही जिसमें है दम तुझ में है दम तो मटकी को पोड़ जीतेगा वो ही जिसमें है दम तुझ में है दम तो मटकी को पोड़ ऐसे हसारों आई गए आसा मने कुछ करके दिखा हमसे न कर तू बाते बड़ी हमसे न कर तू बाते बड़ी तुझ में है दम तो मटकी को पोड़ जीतेगा वो ही जिसमें है दम तुझ में है दम तो मटकी को पोड़ तू है मगरूर तू नशे में चूर तू है मगरूर तू नशे में चूर जात तू चली जा आपके न दीखा तक चली जा आपके न दीखा पक्ति तेरा सोरों का रम आजा मेरी जा जीतेगा वो ही जिसमें है दम, तुझ में है दम, तो मटकी को पोड़ हो जाक कहीं हुं तुझ में तूद़ फाले फूल आरे होजाक कहीं घुन तूद़ फाले फूल होगा फैसला पतली का मर्भीगी डगर कीरे कीरे चल चारे हरे चाई मेरे बासो ना मगो जीतेगा वो ही जिसमें है दम तुझमें है दम तो मट्की को पोड़ जीतेगा वो ही जिसमें है दम तुझमें है दम तो मट्की को पोड़ एते हजारों आई गई आसा मनीच कुछ करके दिखा हमसे न कर तूबाते बड़ी हमसे न कर तूबाते बड़ी तुझमें है दम तो मट्की को पोड़ टुझमें है तुझमें है दुझमें है याँ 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 झाल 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 हमने आर्डी फोड़ दी अब रगड़ो नाक नहीं नहीं तुम्हारी नाक गंदी है मेरा जूता खराब हो जाएगा वैसे भी अपनी नाक उसी जगह पे रखना वरना कट जाएगी झाल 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 राजया उने की टीम का गेम बहुत आफेंसिव है हमें अपना डिफेंस बहुत मजबूत रखना होगा इसलिए मन्नु और आनंद फुल बैक पे रहेंगे और फॉरवड अटाक के साथ-साथ फॉल बैक भी करेंगे आरे चलो यार फिल पर गेम की प्लैनिंग बनाएंगे तुम लोग चलो मैं कपड़े बदल कराता हूँ हाँ यार कैप्टेन जी वह है सोलो एंट्री मारेगा चलो हेलो राजा हलो तॉस करे राजा तॉस तॉस तो फील पर होगा शक्ति तॉस गेम और फैसला यह सब तो फील पर होता है लेकिन हम हार जितका फैसला खेल के पहले कर लेते क्योंकि हमें हारने के आदत नहीं है तो डाल लो क्योंकि हराने की आदत हम में तो है क्योंकि है हाँ हाँ उर्त झाल हुआ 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 दुट हुआ करताई बनाई अज़ावजारे के अ! लजा खोई वाई राजा हाई वाई लजा वो पाण ना वाई सबर आ जाए पषेद्ट माई लिए बैए टाहिए भाई सुछछछछछछछछ तुमार्द से अ को पुरूसंट मुरूसमेट हावारी मैई बॉय देखो मदू, तुम्हारी नादानी इस लड़के की जान ले लेती ने इंस्पेक्टर सब डॉन बर्याजा, हमने पूना टीम के कैट्टेन को गिरस्तार कर लिया है उसने कबूल किया है कि इस लड़की ये कहने पर ही तुम्हारे उपर उसने फिजीकल असल्ट किया था उसने ये भी कहा कि तुम्हारे सामने ही इसने उसे पैसे दिये थे तुम्हारी स्टेटमेंट लेने के बाद हम उस पर भी एक्शन लेंगे एक्शन, हम इस लड़की पर ऐसा एक्शन लेगा, कि इसको किसी कॉलेज के इंदर एडमिशन ने मिलेगा, हमारे कॉलेज के बेस्ट प्लेयर को एंजन कर दिया, हम इसको रसिकट कर आएगा बोलो राजा, तुमने क्या देखा, इस ने शक्टी को पैसे दिये इंस्पेक्टर साब, मैंने इस लड़की को उस हेरिया में देखा तक नहीं मैं सच कह रहा हूँ सर, मैंने इने पैसे देते हुए नहीं देखा राजा, तुम एक ऐसी लड़की को बचा रहे हो, जो तुमारी जान तक लेने पर तुल गई थी सर, अगर किसी के चाहने से किसी की जान चली जाए, तो इस दुनिया में गिंती के लोग रह जाएंगे मदू ने ऐसा कोई काम नहीं किया ओके मदू, अब तुम जा सकती हो अच्छा राजा, थैंक्यू बरी मच्च, चलिए प्रिंसिपल साब, चलिए क्या राजा, तू क्या समझता है, हेरो बन गया, जैसे हिंदी फिल्मों में हेरो यहिनों को बचा लेता है, जूटा बयान देकर मैं कोई हेरो नहीं, इंसान बनने की कोशिश कर रहा था, उस रड़की के लिए, जिसका इंसानियत से कोई वास्ता ही नहीं वास्ता है इंसानियत से उसका, बस खमन का खॉल चड़ा हुआ है, मैंनी चाहता था कि उसकी एक नादानी की वज़े से उसे इतनी बड़ी सजा मिले कि उसका करियर बरबाद हुजए शीतल, इंसान सजा मिलने से गलतिया करना नहीं छोड़ता, बलके गलती के आहसास से गलतिया करना छोड़ता है गुद मॉर्निंग सार, मॉर्निंग सेस्टर जाए शिस सर्थ इतने सारे फूल कौन ले आया? कौन है वो जिसने मेरा कमरा गुल्शन की तरह सजा दिया? वो खुद भी फूल के जैसी है चैसी, यू मीन लड़की है? येस, वो विचारी सुबह से दर्वादे पर खड़ी है, आपकी जागने की इंतजार में वोट इस स्वीट फेस प्लीज सिस्टर, उस महरबान को अंदर बुलाईए ओकी सर् अलो मदू इन फूलो का और दुआउं का शुक्रिया I'm very very sorry, राजा मैं बहुत शर्मिंदा हूँ खेल-खेल में मेरी शरारत कहां तक पहुंच गई? अगर तुमने पुलीस को जूटा बयान देकर मुझे बचाया नहोता मुझे माफ कर दो, राजा Please forgive me खेल-खेल में तो जिंदगियां बदल जाती है देखो मदू, आज तक मैंने तुम्हारा चैरा या तो खुशी से खिला हुआ देखा है या फिर गुस्से से लाल यह उदास और बुजा-बुजा सा चैरा हमारी शैतान मदू का नहीं हो सकता Come on, share up यह भी ना बात तो तुमने मुझे माफ कर दिया? माफ तो कर दिया, लेकिन मेरी एक शर्त है मुझे तुम्हारी हर शर्त मंदूर है चल्दबाजी से काम मत लो अगर मैंने कुछ ऐसा मांग लिया जो तुम ना दे सको तो मुझे तुम्हारी हर शर्त मंदूर है, राजा तो मिलाओ हाथ आज से दुश्मनी और नफ्रत का दौर खतम और दोस्ती का और अपने पन का दौर शुरू मन्जूर मन्जूर बातों से तेरी मुझे ऐसा लगा कि तु मुझे भूल गई बादा किया मिलने नहीं आई ये भी कोई बात हुए I'm sorry, I'm sorry I'm sorry, I'm sorry मिलना कथा मजे कुछ से मगर मेरे कहीं भच गई इतने सी बात से इतने कपा ये भी कोई बात हुए I'm sorry, I'm sorry I'm sorry, I'm sorry I'm sorry, I'm sorry मुझे को यकी हो रहा है आज तुझे बाहों में भर लू मुझे को यकी हो रहा है आज तुझे बाहों में भर लू मेरा दिल, मेरी जाब क्या से अर्मा कैसे मुला काथ हुए इतने सी बात इतने हमा ये भी कोई बात हुए I'm sorry, oh, I'm sorry Sorry, oh, I'm sorry I'm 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 sorry, oh, I'm sorry दिखो में तेरा इचेरा एखेरा एखे लज़े में बचा ले हम न जुदा हो दोबारा ऐसे गले से लगा ले दिखो में तेरा इचेरा एखे लज़े में बचा ले हम न जुदा हो दोबारा ऐसे गले से लगा ले तेरी में मेरा तुप बनके खुशगा वे मेरे साथ हुई हो आदा की आमिलने नहीं आए ये भी कोई बात हुई बातों से तेरी मुझे ऐसा लगा के तु मुझे भूल गई क्लुच कुझे झाक कि दैपक में बातों से लिप कोई भी कोई बातो क्लुच कोई ले दिए ओू क्लुच साट्थि ठाली बातों सख्ष्ष्षि धनले में, बातों से घिली जाए कहां खो गही पागल जो ठहरी चाकते हुए सपने देख रहे थी अच्छा अब मैं चलती हूँ कल मिलने आउंगी जब तक मैंना आओ तुम खुद अपना ख्याल रखना बाई बाई मत हूँ तर्वासा क्यों तोड रहे हैं तेरा सर तोडने के लिए इतनी देर से दर्वासा कटकटा रहे हैं पता नहीं क्या कर रही थी अंदर कुछ में कर रहे थी तुमसे मतलब देख रही होगी किसी राजकुमार के सपने बताना कौन है वो अपना भी मेरा और राजकुमार भी मेरा तुम्हे क्यों बताऊं मत बता लेकिन हम ये बताने आया हैं कि तेरे पापा बहुत देर से प्रिंस्पल के आफिस में तरह इंतद चला अगर हमसे गल्ती हो गई तो हम आपसे माफी मांग लेते हैं मदू ने भी माफ किया थेंक्यो यह मैजिस्टी अब ये बताइए कि हमारी गल्ती के है इतनी दिनों बात बेटी की याद आई ओ गल्ती तो हो गई चला आप जाके सामान लिया वाव डाद, ये तो स्वीट थांक्यू सर, ये वेरी काइन इत्स ओर राइट मदू पापा, मैं अभी आई राना सहाब, बहुत शरारती हो गई है मदू इसके शरारती ही है अमारे जिंदगी की खुशिया है भारगव साब देखा आपने, बिना खता के माफ ही मागनी पड़ती है ट्राइवर, गांधी रोड ले चलू जी, बैटी कुछ खरीदना है नहीं पापा, एक दोस्त को गुडबाई कहना है दोस्त को गुडबाई कहना है? इस ये और शी? ही डाड देखो बैटी, किताबें और दोस्त चुन कर रखने चाहिए पापा, आपकी बैटी रद्धी की दुका नहीं खोलेगी ट्राइवर, इस गेट के अंदर लेना डार पापा, आप थोड़ी देर बैचिये, मैं जरा मिलकर आती हूं यहां होस्पिटल में? इसका मतलब आपका दोस्त बिमार है, हमें भी उससे जरूर मिलना चाहिए वेल्कम डाड, मेरे दोस्त को बहुत खुशी होगी आपसे मिलकर आये हलो राजा हाई राजा, यह है मेरे डियर डियर पापा, शीशमशेर सिंह राना हलो सर, हलो बेटी और पापा, यह है मेरे दोस्त राजा अवेरी ब्रिलियन स्पॉर्ट्समें हादे दू, यह सब कैसे हुआ सर, फिल्ड में छोटा सा एक्सिडेंट हो गया था अच्छा अच्छा एक बात बताओ पहले मेरे और राजा में बहुत बड़ी दुश्मनी थी लेकिन इस हाथ से ने सब कुछ बदल दिया अब हम दोनों दोस्त है यह तो बहुत ही अच्छा हुआ कि दुश्मनी दोस्ती में बदल गई परना यह दुश्मनी इनसान को बहुत पेचान कर देती है हाँ तो राजा बैटा इस लड़की के साथ दुश्मनी कभी नहीं करना क्योंकि यह बहुत ही जिद्धी लड़की है और इसका गुस्सा हमेशा इसके नाक पर जड़ा रहता है आखिर हम बेटी किसकी है अच्छा पाप राजा से बाते कीजे मैं अभी आई अच्छा बैस बैटे तुम कहा के रहने वाले हो? जी किशन गंच का किशन गंच में किसके बैटी हो? सूरज भान से तामर रादा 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 अरे पापा आप चले आए? हाँ बेटी वहाँ देर तक बैठता तो नजाने क्या हो जाता क्या हो जाता पापा? वो हमारा प्लेन में सो जाता लाओ ये गुलदस्ता मुझे देदो मैं उससे देकर आता हूं तुम गाड़ी भी जाकर बैठो लेकिन पापा मैं खुद गुलदस्ता देकर जल्दी आ जाऊंगी दोस्तों को अलविदा कहने में बड़ी देर हो जाती है मधू तुम अगर उपर गई तो बहुत देर हो जाएगी लाओ इसे मुझे देदू ठीक है जैसे आपकी मरसी सूरजभान ये मेरी बहन की डूली मेरे घर वापस नहीं आई है हमारी दोस्ती की अर्थी आई है सूरजभान हमारा दुश्मन है उसके बेटे के साथ हमारी बेटे की दोस्ती कभी नहीं हो सकती यकीन मानो राजा तुमारे यहां आने की खुशी सबसे ज्यादा मुझे हुई है वो क्या है जीजा जीनी मेरी जिन्दगी हराम कर दिये सठी आ गया है मैं केता हूँ आह वो केते है मैं कुछ बोलता हूँ वो कुछ सुनते है जाने दो उमर हो गई बुड़ा पा आ गया लेकिन एक बात कहूँ दी थी हाँ बोलो अपना राजा इतना अच्छा लग रहा है आखिर बेटा किसका है पता नहीं क्या कहा नेरा मतलब यह कि जब आप ही पुछ रही तो मैं क्या बता हूँ है ना राजा कमाल है रुमाल है रुमाल है ना रुमाल एक बात बता हूँ मा क्या गाड़ी क्यों नहीं आए मैंने कहा चली तो कहने लगे मैं तो नहीं चलूंगा हाँ मेरे बेटी को मेरा तोफा जरूर दे देना तोफा, सोफा गाड़ी में का ओतगर में, गाड़ी में तो सिड्ड होती है लपड़ा, वो क्या है, थोड़ा दीजा जी की तरह हो गया कौनसा तोफा मा? ये देखो क्यों बच्चे, जवाने का गमन टूटा ये नहीं आओ, बुड़ा पे का एसास हुआ? अरे, बुड़ा होगा तेरा बाप बाप ही को तो बोल रहा हूँ, टैड़ी ठीक है, ठीक है, अपने आपको तीस मार्खा समझते हैं ना तू अब किया? आओ, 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 अरे, सफर से ठक कर आया है ना तू इसलिए तुझे माप करता हूँ, जा जाकर आराम कर फिर कभी देख लूँगा तुझे, हाँ कम ओन डाड पहले ही हार मानली होती तो ये बहाना तो नहीं करना पड़ता अब ये मा को बताता हूं मा क्या कर रहा है यार मेरी ही बीवी के सामने मेरी नाक कटवाएगा जिंदगी बर मेरी खिल्ली उडाती रहेगी वो अरे राजा बेटा अरे आ गई हाता पाई छोड़ो और चाई पिने आ जाओ मा बाहरी लगा दो मैं कपड़े बदल के आता हूं अच्छा बेटा अच्छा बड़ी पता निंग क्यों मोड हो रहा है कि मा को बता ही दू क्या यही के आप बुड़े हो गए और आप उनसे हर गए दिमाग खराब हो गया तेरा देख राजा अपने बाप की बेज़दी बरदाश्ट होगी क्या तुझसे अरे आपस का मौमला है माउ को बीच अच्छिद में किमता है एंब आप बेटे के पीछ माई तो होती है यह देख बेटा कुछ ले देकर मान जाएगा क्या कि इसके बारे में सोचा जा सुष्द आ क्या है इस वो हिता नहीं बताना है यह है वादा रहा कि वादा अपन अ क् बता दो, वो आफी माग रहा है, मुझे चैलेंज किया था, हार गया आप भी हद करते हैं, बच्चे से आपका क्या मुकाबला, ने बेटर, दूद भी चेतक, आँ आ रहा हूँ बहुत दिनों के बाद आया हूँ न, बुला रहा है, चलता हूँ दूपैर तक आजाँगो बस, हावा पर सवार हो गया, चेतक और बंदुक, ये लड़का दो पल मा के पास नहीं बैठेगा, जैसे मा से कोई प्यार ही नहीं है अजी, हम जो हैं आप से प्यार करने के लिए शार्ण की जी, बेटा बराबर का हो गया है हम जी, जी, हम जो है लड़की क्या बत्तमीजी है ये दर्द हुआ ना चोट लगती है तो दर्द होता है बाबू तुम तो इनसान हो इसलिए चिला कर बता दिया कि तुम्हें तकलीफ हुई लेकिन वो बिचारा BESUMान जानवर कैसे बता था तुम्हें क्या पता, जिसकी जान जाती है कितना तर्पत है वो आरे जो दूसरों का दद नहीं समझता वो इनसान नहीं होता जानते हो, जो कुछ भगवान ने बनाया है, सब में जान होती है इन्हें भी सुद्दुक का एसास होता है ये भोरे भाले जंगल के जानवर, ये लहला आते पेड़ पौदे, नदिया, जरने, पहार अरे, इसमें असने की क्या बात है, विश्वास नहीं होता न तुम्हे, कभी इनसे बात करके देखो, जवाब देते हैं ये ऐसी बेफकुफी की बातों पर किसे विश्वास होगा, ये नदिया, ये जरने, ये पहाड, ये पेड़ पौदे, क्या जवाब देंगे ओ, शेहरी बाबू, इतना घंबन मत करो, इन्हें बेजानवत समझो, इन्हें दिल से पुकारो, बहुत प्यार से जवाब देते हैं ये मेरे भी एक सवाल का जवाब प्यार से दोगी कौन सा सवाल? तुम्हारा नाम क्या है? ए लड़की, अपना नाम तो बताती जाँ पुल्चे बादल से पूछो, बहुत नदिया से पूछो, इन बहारा से पूछो, इन नजारा से पूछो, इनको पता है मिरा नमा में साथ इनके सुखोछो, इन बहारा से पूछो, इन नजारा से पूछो, इनको पता है मिरा नमा में साथ इनके सुखोछो में साथ इनको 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 बादल रादली आमा मेन बड़तानना, खलो से सी कह मुष्णोर ना बुल्बल से सी कह मेन बड़तानन, खलो से सी कह मुष्णोर ना कोयर से सिखा मैने आवर ना भवरों से सिखा बन गुन ना मैं उचन चैन शोकावां मुझे आता है उड़ जाना उड़ते बागर से पुछो, बहदी नदियां से पुछो इन नारा से पुछो, इन नारा से पुछो इनको बचा है मिरा नमा, मैं साथ इनकी सुखोशा मिला गुलावी पिला राग केसाद, देखे बिना में तो पादू मिला गुलावी पिला राग केसाद, देखे बिना में तो पादू इनसे जुडा है मेरा प्यारे साथ, रोते पर इन दो पादू इन लहरों पे इन खश्डी के चलते ले विखलाना पुरते मादर से पुछो, बहती रदिया से पुछो, इन बारों से पुछो, इन नजारों से पुछो इनको पता है मिरा नम, मैं साथ इनकी सुखोशा इनको पता है मिरा नम, मैं साथ इनकी सुखोशा चलो, चलो नीचे उत्रो क्यों? उत्रो तो से अब पूछो कि हमने दुस्सा थपड क्यों मारा? यह हमने गुस्टे में नहीं मारा यह हमने इसलिए मारा ता कि तुम्हे पहला थपड याद रहे स्वर्गे दिनानात मास्चर कहा करते थे कि इनसान के मूँपर दुस्सा थपड पड़े तो उसे गलती करने पर खाया हुआ पहला थपड याद रहता है सही अरे तेया, बहुत जोर से भूक लगी है बना आज हम अच्छी चाना समझा के जाते समझ गया ने चेतक जानते हो, जो कुछ भगवान ने बनाया है, सब में जान होती है इन्हें भी सुद्दु का एसास होता है ये भोरे बाले जंगल के जानवर ये लहल आते पेड़ पौदे नदिया, छरने, पहार अरे? इसमें असने की क्या बात है? विश्रास नहीं होता न तुम्हें? तभी इनसे बात करके देखो, जवाब देते हैं ये अरे? शेहरी बाबु तो? रही अरे देया, एक ही तपड में हमारी बात समझ गया अरे? हम तो स्वर्गया दीनानात मास्टर हो गए स्वर्गया तुमने कल भी यही बात कही थी बहला ये दीनानात मास्टर है कौन ? जो स्वर्गया होने के बात भी तुम्हारी जुपान पर बैठे हुऊ है वोत तो हमें भी नहीं मालो जान पैजान तो कली हो गई थी, उस पेचारे जानवर की वज़े से, वैसे लगता है कि तुम अब भी मुझसे नाराज हो नाराज तो थे हम, फिर हमने सोचा पलवी, ये शहरी बावु तो तो तेरी दरा जानवर से प्यार करने लगा है, तो गर्दे दुश्में नहीं खतम, सो कर दी अब हम ये सोच रहे हैं कि तुम्हें क्या कहके पुकारे मेरा नाम राजा है हमने पूछा तुमारा ना, राजा हो ये गंगु तेली, हमें क्या लेना देना, तुम बोलते हैं बहुत हो ऐसे हम ये सोच रहे हैं कि तुम्हें साथी कहके पुकारे साथी? साथी का मतलब समझते भी हो की नहीं नहीं, समझा दो ना ओफो, क्या-क्या समझाना पड़ेगा तुम्हें साथी का मतलब होता है जनम-जनम साथ निभाने वाला जिसके साथ रहने को जी चाहे, जिससे बाते करने को जी चाहे और जिसके मूँपर थपड़ मारने को जी चाहे वो तो हमने गुसे में मार दिया था दोस्ती में इतनी जोर से थोड़ी ना मारते हैं लो हम भी यहां खड़े खड़े तुम्हारी बाते सुन रहे हैं और यहां पेट में चुवे कूद रहे हैं अच्छा हम जाते हैं बहुत जोर की मुग लगी है लो हमारी अकल भी मारी गई है अभी अभी तुम्हें साथ ही का और अकेले चल दिए खाना खाने अब खड़े खड़े हमारा मुझ क्या देख रहे हो चलो हमारे साथ हम उस पहारी के पीछे रहते हैं तो आजा घोड़े पे जल्दी घर पहुच जाओगी ना बाबा ना एक जवान लड़का और एक जवान अभी समझ में नहीं आएगी तो समझा दो ना वो भी समझा दूगी बाबा बले घर पर तो आओ चल अरे साथ ही अंदर आजाओ तुम तुम क्या उड़कर आगई तो क्या तुम समझते हो कि तुम्हारा घोड़ा हमासा बाते कर सकता है जानते नहीं जवान लड़कियां हवा की तरह यह तर उदर घुमती है जैसे कि देदलियां ओ तो यह आपके स्वर्गिया दीननाथ मास्टर ने कहा होगा अरे तुम्हें कैसे मालूम वैसे यह बात तो बाबा बताते है तुम्हारे बाबा और मास्टर जी की कही हुई बाते इलाके के सब लोग जानते है हाँ सो तो है अरे तुम अभी तक खड़े हो बैठो न साकी यह देखो हमारे बाग के मीछे मीछे फाले खाओ ना अब बताओ कि एक जवान लड़का और एक जवान लड़की एक साथ गोड़े पर क्यों नहीं बैठ सकते तुम था एकदम बुद्धू ओ स्वर्गे दिनायात मास्टर कहते थे कि शादी से पहले लड़का लड़की से टकराता है तो तो क्या होता है बिजली करकती है फिर बेचानी होती है फिर दिल पर अधिकार नहीं रहता फिर फिर दिल ऐसी जगह ले जाता है जहां से अकेले लोट नहीं सकते है ऐसा क्यों होता है पलवी लो अब ये भी मुझे बताना पड़ेगा रिया रितिया कैसे बेशर्म हो अनारी क कि उन दोनों में कि यह कैसा दमाका था वह पीछे पहारी है ना वहां पर बारुद लगा के चताने तोड़ते हैं कि अर्वार धमाके पर ऐसा ही वुचा लाता है क्या अरे यह तो कुछ भी नहीं है कभी कभी रात को जब बड़ी चटान तोड़ते है ना तो इतनी जोर से धमाका होता है कि हमारी जोपडी फीपल के बत्ते की तरह काम जाती है और सोते सोते हम बाबा के बिस्तर पर पहुंच क्या बे बंडल बाजू होड़ी दे ठहरो सब पता चल जाएगा स्वर्गे दिनायत मास्टा कहा करते थे हाथ कंगन को आर्सी क्या और पड़े रिखे को आप समझ में आई फार्सी हाँ अच्छी तरह से तो इसी बात पर हम तुम्हें गर्मा गर्म चाय पिलाते हैं वरना बाबा आ गए तो कहेंगे महमान कुछ आय तक नहीं प्लावी बेटे लो बाबा आ गए वड़ी लंबी उमाय है वारे बाबा किसके साथ बरबर कर रही है नमस्ते ची जीते रो बिटे कर ये वो नौजवान तो नहीं जिसके गाल पे कल तुने चांटा मारा था चुप रहो ना बाबा विचारी को क्यों याद दिला रहे हो उसका गाल दुखने लगेगा और इसी के लिए तुने मेरी राद भर नींद अराम कर दीती हां बिटे य तो मूँ फेर के सो गया और ये पगली समझी कि मैं हिरन की और तुम्हारी कहान ही सुन रहा हूं इसका मतलब बाबा तुमने हमें उल्लू बनाया नहीं नहीं मैंने नहीं ऊपर वाले नहीं बाबा अरे मेरी भूली बीटिया तू अच्छा एक काम कर ये ले शनीवार को डा अच्छा चलो पलवी फिर मिलेंगे पलवी नहीं साथ ही इसनी जल्दी भूल गया अच्छा बाबा अच्छा चलो पलवी फिर मिलेंगे माफ कर दो साथी सियो चलो बड़ा पलवी जल्स अच्छा चलो अच्छा उचना उच्छा फ्ली ऑड़ा पलोel मेरी उम्ही थी गच्छा उन्स हार Сव만 रचा बडंस हार जादा माच्छा पलवी बादिएस्पलार करता करता है माच्छा नह् scस्यों साथ! में तो यह सोच भी नहीं सकता था कि इस पाड़ी जंगल में तुम से मुलाकात हो जाएगी यहां से उस तरब जहां तक तुम्हारी नजर जाएगी यह मेरे पापा शमशेर सिंग राना का इलाका है लेकिन यह बताओ तुम हमारे इलाके में क्या कर रहे हूँ जरा सी नजर घुमाओ इलाका बदल जाएगा यहां से जहां तक तुम्हारी नजर जाएगी मेरे डाड़ी सूरज भान सिंग की हुकूमत है तो फिर हम पडोसी भी हो गए यह तो बताओ पडोसन यहां केली क्या कर रही थी एक तस्वीर बना रही थी किसकी किसी कि भी हो क्यों बताए हम खुद देख लेंगे नहीं राजा अभी अदूरी है अरे देखाऊ था सही आप तह थी कि अटेखाऊन मुझे यह ढ़ए दिखने दो नदू वी थी यह राना साव में तुम्हे गर बुलाया है जल्दी चलती हु राजा, जब तस्वीर पूरी हो जाएगी, तब दिखाऊंगी, ओके, बाई देख के चलिए ना कौका, हाँ बीटिया, हम ही ना देख सके के तुफान मेल आ रहा है क्या बात है मधू, तेरे चेहरे पर इतने गुलाब क्यों खिले हुए है, इसी से शर्जित कर आई है क्या, ऐसा ही समझ लो मा, तुम्हारी बेटी अब कभी नहीं हारेगी, आखिर बेटी किसकी है सुना तुमने, मधू ने अब ना हरने की कसम खाई है, तुम्हें अपना जो बनाना है यजया प्तुमने का अचने का पुम्हें अपने का तुमने का वह है हाँ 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 सब्सक्राइब एर एर ए छले कि लेगी से तुम करें कि अपने, पुम्हें, पुम्हें दुम्हें ४ुम्हें पुम्हें पुम्हें जया यहां से उस जा आप दुबारा हमारे इलाके में कदम मत रखना, शायद हम तुम्हें दुबारा माहत न कर सकी है, हमारे इलाके की जमीन दुश्मनों के खून की प्यासी रहती है, अंकल मेरे बाप मेरे बदन से निकले खून की एक बून भी देख ली, तो खून की नदिया बहादेगा आपक आपके मुझसे क्या दुश्मनी है इसका जवाब तुम्हारा बाप सूरज भान देगा हूँ राना अरे बुजदर जिनकी रगों में ठाकरों का खून होता है वो अपनी दुश्मनी दुश्मन से रिकालते हैं उसकी उलाज से नहीं तुने मेरे बेटे के बदन पर जखबों के निशान डाल कर अपनी मौत को बुलावा भीजा है सुरजभान अगर हम मुझदर होते तो तुम्हारे बेटे की लाज के बद्बू भी तुम तक न पहुंचती और रही बात तुम्हारे और हमारी दुश्मनी की उस दास्तान को भी हम आज ही खदम कर देते हैं तुझे मौत के घाट उतार कर अफदेश आप मेरी फिकर मत किजिमा ठीक हूँ सुरजभान ठकू रहत चाते निकल कर सामने आप फिर देख मैं कैसे चलनी करता हूँ रहा आजमाना है तो आजमा अगर तुझे दुश्मनी निभाने का शोक है तो सुरजभान कभी पीछ नि दिखाएगा छोफ आजमान आजमा ठर अजमाई अजमा पीएश चाते तोस्का अजमाने की जगे शेख पाला का शोक है तो सुरजभान अजमा अजमाने आजमा अजमाने का है आप दोनों अपने हतियार नीचे रख दीजिए आज आपने हमारा फैसला टाल दिया कमिशनर वरना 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 आप दोने एक दूसरे की जान ले लेते यही ना आप लोग क्या समझते हैं इस मुलक में कोई खानून नहीं अगर मैं चाहूं तो आप दोनों के इसी वक्त गिरतार कर सकता हूं या सुरेभान अज गानून ने तुम्हारे जान बचा ले एक बात मेरी भी सुन लो राना आएंदा तुम्हारी वज़ा से मेरे बेटे का खून तो क्या आज़ो की एक गूंद भी पही तो तुम्हारी हवेली की दिवारे तुम्हारे ही खांदान के खून से रंग दूगा अरे साथी साथी आज़ो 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 अरे लेली तुम्हारा आना बारी शोरी है तुम्हारी रुको में आती हूँ हाँ वे लेटी हूँँ हाँ आरे में तो भीगे गया हूँ तुम्हीं दो भीग रहे हूँ कैंदान गया हूँ तुम जल्दी अंदर चलो जादा भीग गये तो निर्मोनिया हो जाएगा अरे निर्मोनिया नहीं निर्मोनिया नहीं ये लो पोछ लो मेरे चकर में तुम भी भीग गई कोई बात नहीं साथी वैसे भी हम सुबा से नहाए कहा थे लेकिन एक बात पूछना तुम्हें बोली गए तुम इतनी बारिश में या भीगते वे क्यों आ गए लो तुम से मिलने डाग घर लेकिन तुम्हा आई क्यों नहीं जो तुम वहां भी गए और यहां भी दोड़ी चलिया है उस दिन बात अदूरी रह गी थी ना अब बताओ दो जवान जिस्म टकरानी से क्या होता है विचली कड़ती है बेचैनी बढ़ती है दिलों पर अधिकार नहीं रहता ऐसा क्यों होता है पलवी अफवो बाबा उन दोनों में बोलो न पलवी क्या हो जाता है क्या हो जाता है प्यार हो जाता है कर दो कर दो भेगी हुई है रात मगर जल रहे हैं हम होने लगी बरसात मगर जल रहे हैं हम भेगी हुई है रात मगर जल रहे हैं हम होने लगी परसात मगर जल रहे हैं हम कर दो कर दो दो झाल झाल सीने में कैसा दर्द हे, होटों पे कैसी थ्यास हे सीने में कैसा दर्द हे, होटों पे कैसी थ्यास हे कैसी बानोई इढ़िय फ़ather है अर टारो एह सात्त है तुह हमारे साथ मगर जल रही है हम तुनेलगी बरसाथ मगर जल रही है हम भीगी हुई है रात मगर जल रही है हम मुझे जाने चाहत के साए तले पैठे तो है जाने अदा चाहत के साए तले फिर भी है क्यों पेचारिया ये वक्त क्यों ना धाले पैशब नमी मुलाकात मगर जल रहे हैं हम खुने लडी बरसात न गए जल रहे हैं हम खुने लडी बरसात न गए जल रहे हैं हम खुने लडी बरसात न गए जल रहे हैं हम जल खुने दो हाँ तो मिस्टर राजा आज हम आप में रंग भर देते हैं झाल देते हुष्ट्र राजमार्ण। इसमार्ण। झाल प्रद्सक्राण। हुआ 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 है जिसका जिक्र इस हविली में जुर्म माना जाता है तुम उसकी तस्वीर बना रही हूँ आपकी नजर में उसका जिक्र जुर्म हो सकता है पापा लेकिन मेरी नजर में उसका नाम पूजा करने के काबिल है क्योंकि मैं राजा से प्यार करती हूँ जोना दुबारा ये नाम तुम्हारी जुबान पर आया तो मैं तुम्हारी जुबान काटके भैंक दूगा पापा आपने मुझे जन्म जरूर दिया है लेकिन जीने का अधिकार आप नहीं छीन सकते राजा मेरी जिंदगी है पापा तो फिर समझो तुम्हारी जिनकी खत्म हो गई हमारे हुक्म के खिलाप अगर तुमने एक भी कदम उठाया तो इसी हुवेले के दिवारों में चुनवा दी जाओगी दिवार में चुनवा कर आप मेरी महबत को अनार कली की मोहबद की तरह अमर कर देंगे पापा, अमर कर देंगे पापी वोई तो रास्ता निकालिये अखिर यह हमारी बच्चों की जिन्दगियों का सवाल है और शायद होनी भी यही चाहती है तभी तो वो दोनों एक दुसरे के इतने करीब आ गये अगर उन्हें इस दुश्मनी का पता होता तो वो कभी एक दुसरे के नस्देक नहीं आते आप सुरजभान भाही से बात कीजिए क्योंकि मेरा राणेजी से बात करना बेकार है वो तो पचीस साल पुराने जखम को रितते रहते है मैं बड़ी आशा लेकर आई थे आपके पास अगर आप कोशिश करें तो सब कुछ हो सकता है आप ही राज़ता निकली कि इसके इजाज़त से मेरे दुश्मन की चोकट पर नागर करने गई थी ठकुराइन राना की मार मर यादा आ रहा और इसके पगड़ी दुश्मन के अकब मों में रखने की क्या सरूत पड़ गई थे आपको भूगे राना साब सुरजभान सिंग की जोड़ी उपर एक ठकुराइन नहीं बलकि एक माँ अपने बेटी के आसों में बहती हुई चली गई थी उस बेटी की खुशियों के लिए जिसे पाने के लिए आपने खुद हर मंदिर, मस्जित, गुरुद्वारों और गिरिजा घरों में दुआय मांगी थी उस बेटी के लिए जिसके एक इशारे पर दुनिया के हर खुशी उसके कदमों में डाल देते हैं आप हमारी महपत को हमें कमजोर बनाने के लिए इस्तिमाल मत के जिठा कुराइन जिसे हमने दुनिया भर की खुशिया दिये हमारी एक जिठ के लिए उसे आपने ये खुशी खुरुबन करनी ही होगी समझाईए आपने बेटी को हमारे दुश्मन के बेटे के नाम के खुश्बू तक अगर उसकी सांसों में आई तो वो उसकी आख एसांस होगी हाँ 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 अब हाँ अब हाँ सिर्फ आपके इशारे का इंतजार है मैं सूरच भान के पूरे खांदान को जला के राख कर दूँगा जला कर राख कर देने से हमारा इंतकाम पूरा नहीं होताव देश हम तो उस खांदान के राख को हवा में उड़ा देना चाहते ताके उस राख को गंगा जल भी नसीब नहूँ कर दो राना मैं खुद बखुद चल कर तेरे निशाने के सामने आया हूँ लेकिन पुरानी बातों का फैसला करने के लिए नहीं बलके आने वाले कल के हालात पर मशुरा करने के लिए आया हूँ मैं अच्छी तरह से जानता हूँ राना कि पिछले 25 सालों से तुमने अपने जख्मों को हरा रखा है भरने नहीं दिया लेकिन मैं तुम्हीं यकीन दिलाने आया हूँ कि वो जख्म मेरे दिये हुए नहीं है तुम्हारे गुसे और गलत फैमी ने हमें एक दूसे का जानी दुश्मन बना दिया जूट बोलते हो तुम गलत फैमी ने नहीं तुम्हारी मकारी और चालबाजी ने तुम्हारे पैरों से उच्छा ली गई उस पकड़ी ने तुम्हारी चोकट से लोटाई गई मेरी बेहन की डूली ने और मेरी आँखों के सामने चलती हुई मेरी बेहन के चिताने इतना सब कुछ गलत फैमी नहीं हो सकती मैं मानता हू राना अगर तुम्हारी तरह मैं भी इस गलत फैमी का शिकार होता तो मैं भी यही कहता मैं भी यही सब कुछ करता जो तुम कर रहे हो लेकिन सच्चाई जानने के बार बंकरापते जुबान बार बार दोराने से छूट सच नहीं हो जाता और जिद करने से दो और दो पांच नहीं हो सकते दुश्मनी का पेड आम का नहीं कांटों वाले बबूल का होता है काट डानो उसकी जड़े अगर तुम समझते हो के सूरजभान ने तुमारी बेहन की डोली वापिस करती थी तो वही सूरजभान आज तुमारी बेटी की डोली मांगने आया है अपनी बेटी हमें देदो सूरजभान लाना जो इनसान दुश्मन की जान की हिफाज़त करे उसकी दुश्मनी पर सूरजभान को नाज है जैसे तुमारी दोस्ती पर था तुमने मेरी जान बचाकर इनसानियत का सबूत दिया है अब दुश्मनी भुलाकर अपनी महंता का सबूत भी दे दो राना सुरजभान, हम दोनों हार गए बच्चों ने हमारे हाथों से बंदुकी भी चीनली और दिलों से नफरत भी दुश्मनी में बहुत चीली चलो आप दोस्ती में जीते तो मिलाओ हाथ सुरजभान, कहीं पच्चीस साल पुरानी कहानी फिर से दो रहाओगे तुम्हें इस पार मेरी बेटी का सवाल है नहीं दोस्त, ये ठाकुर सुरजभान का वचन है क्या मांगा भगवान से पल्लवी को बहुत कुछ नहीं चाहिए था बस साथी चाहिए था सो मांग लिया तुमने क्या मांगा साथी मैंने तो दो चीज़े बांगी भगवान से दो? जल्दी बताओ, क्या क्या मांगा? एक तो भगवान से मांगा कि वो मेरे साथी की प्रातना सुविकार करे और दूसरी चीज? अपने साथी का साथने भाने की शक्ति सत साथी कहीं कुछ अनो हो नहीं कुछ नहीं होगा साथी भगवान साक्षी है कि हमारा साथ चनम चनम का साथ है हमारे रास्ते में आने वाला हर दूफान हमारे फैसलों से टक्रा कर वापस लोटने पर मजबूर हो जाएगा और रास्ते में आने वाली हर चट्टान हमारे रादों से टकरा कर चूर चूर हो जाएगी अरे वह राना यकीन नहीं हो रहा पच्चेस साल में तुम इतने अच्छे खिलाडी बन गई हो है कहा के खिलाडी सुरजवान अरे लीजे आपके बारी आ गई तुमने तो मुझे खेलने लाइक छोड़ा ही नहीं या वाव वाव मैं ऐसा लगता है कि पच्चेस साल से आप यही निशाने लगाते रहे अरे यार पच्चेस साल से मैं दो ही निशाने लगाता रहा हूँ एक तो बिलियर टेबल पर और दूसरा तुमारी च्छाती पर एक निशाना तो ठीक जगा पर लगता रहा और दूसरा हमेशा चूपता रहा मगर तुम भी तो बहुत चालाख शिकार निशाने पता आते रहे मगर हर वक्त चीते की तरह चलांग मारक निकल गए अरे जल्दी खत्म हो जाने वाली दुश्मनी का मजा भी तो नहीं आता हम दोनों मेंसे कोई भी निशाना बन गया होता तो पच्चेस साल की दुश्मनी के बाद इस दोस्ती का मजा कैसे आता भाई ये तो सौ फीसे दी सही बात कहीं तुमने अरे पपरे क्या हुआ मेरी बीटी क्या हुआ बीटी को अरे भाई उसका जनम दिन है और मुझे निवते देने यहाँ भई हमने तो किसी ने कोई नियोता है विता नहीं दिया लो कमाल कर के घरवालों को भी कोई नियتा दिया जाता है घरवालों को थो हुक्म दिया जाता है आप भाई-जी और राजा सबसे पहले आएंगे हाजिर मोन मैं सुलुमन सूरह कृट Z keyword आएंगे यह तो कमाल हो गया आपके कोई भांजी हो तो बोल्देना आप उन चक्कर जलाता है मैंने पूछा ठाकुर साब घर पर है ठाकुर साब पहले भांजी बात में जिजा जी क्या करना है जिजा जी का जा के का नंडू है क्या बताया नांडू सहाब आए, आप ओ भी और सहाब भी है, क्या मतलब, देको आप ठीक तरह से अपना नाम बता दो, अगर मैंने अंदर कुछ गलत के दिया तो मुझे पड़ेगी, क्या, नाम बताओ, पी के नांडू, लगते तो नहीं है, लेकिन हो सकते है, हमारे जीजा जी भी कैसे जारा, क्वारा, तेरा, जीजा जी, वो आये है, कौन, जारै नहीं, वो, अ्रे, कौन आये है, उनका कुछ नाम तो होगा, जा जाकर पूछ कर रहा, तीन बार पूछ के आयी हूं, उन्होंने बतायां, नहीं, पीक कैसी लोगों के साथ तालू कात रखते, किया उपर से पिट आ है मैंने दो तीन बार उनसे पुझा आप सजी सही बता है यह भी वोला आप लगते तो नहीं लेकिन हो सकते हो क्या पाथे जी कुछ नहीं कोब्री काया य। पता नहीं क्या सुन कराया या मैं जा कर देखता हूं सूरजवां जी बहुत खुश निदर आ रहे हैं आखिर बात क्या है भाई डांडू सहाब आप अपना नाम बहरों को मत बताया कीजिए वह आपका हुलिया ही बदल देते हैं मैं समझा नहीं हुआ क्या खैर जारे दीजिए तश्रीफ रखिए कहिए कैसे आना हुआ सूरजवां जी कल मैंने सूरज पश्चिम से निकलते देखा रात बर निन नहीं आई आप और राना दोनों एक साथ किस तरह कलेक्टर साब आप ही नहीं सारा इलाका यही सवाल कर रहा है लेकिन जो कुछ हुआ अच्छा ही हुआ बरसो पुरानी दुश्मनी खत्म हो गई लेकिन यह चमतकार हुआ कैसे हमारे बच्चों की वज़ा से हम दोनों तो एक दूसरे को खत्म करने के मनसूबे बनाते रहे और हमारे बच्चों ने एक दूसरे के साथ जिंदगी व्यतीत करने का फैसला कर लिया बीच में बहुत कुछ हुआ आखिर जीत उनी की हुई और यह दुश्मनी दोस्ती में तबदील हो गई वांडरफुल इतनी अच्छी खबर जिंदगी में पहली बार सुनिये हुआ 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 है दिल में मुहबत है आखों में प्यार दिल में मुहबत है आखों में प्यार तुझको ही चाहा है ओ मेरे यार तुझको ही चाहा है ओ मेरे यार दिल मेरा धरका है आखों मेरे यार तुझको ही चाहा है ओ मेरे यार तुझको ही चाहा है ओ मेरे यार तेरी बातों में तेरे बादों में खोया रहता हूं तेरी आदों में तेरी बातों में तेरे बादों में खोया रहता हूं तेरी आदों में बिन तेरे अब कहीं चैन आता नहीं एक पल में तुझे बूल पाता नहीं एक पल में तुझे बूल पाता नहीं हर वक्त मुझको है तेरा इंतजार तुझको ही चाहा है ओ मेरे यार तुझको ही चाहा है ओ मेरे यार मेरे सपने हैं तेरी आखो में तेरी खुश्ब है मेरी सांसों में मेरे सपने हैं तेरी आखो में तेरी खुश्ब है मेरी सांसों में देखते ही तुझे मैं तिजा हो गई, दर्द के साथा लेका आँखो गई, दर्द के साथा लेका आँखो गई चाहच से मिलता है दिल को करार, तुझे को ही चाहा है, तुझे को ही चाहा है, तुझे को ही चाहा है तुझे को ही चाहा है, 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 तुझे को ही चा माँ क्या है बिटा माँ डाड़ी का है वहाँ है मॉर्निंग डाड़ी गॉर्निंग बेडा डाड़ी आप जब एक्साइस करते तो बहुत अच्छे मूड में रहते हैं जो मांगो मिल जाता है की ओ माँ किया है वहाँ डारी यहाँ उस दिन का इनाम उधार रह गया था हाँ उधार तो रह गया था हमारे सर परवर कर्श है अभी तक मांगा क्या मांगते हो वहाँ डाड़ी के लोड़ो डाड़ी वॉ पर दख्राव्य जुबार बच्चे प्यार करते हो तो बोलने की हिम्मत भी रखो ड़ी तो आप चानते हैं बेटा बाप हुँ तेरा तेरी जाल ढाल देखके ही समझ गया था कि मामला कुछ गड़वर है तरी क्या ख्याल आपका बेटा तेरी पसंद हमारी पसंद और पसंद भी कोई बुरी नहीं है और हमने भी सोचा है कि अपनी शादी की सालगिरा पर तुम्हारी मंगनी की अनॉस्मेंट करी देंगे यो ठीक है ना परसों तक तेर तो नहीं हो जाएगी यह इस साइकल में गेर का होता है आप बिंदाट चले यह जीजे जीजी अरे nov चलता हूं शाम को प्रोग्राम बनाते हैं हाँ बेटा शाम को मनाते हैं किसको मनाते हैं अरे राना साप से कहना कि हम उनसे मिलना चाहते हैं आखिर मेरा बेटा है है। है। है? कौन लेटा है? मैं उसको उठाऊ। लपड़ा। धी Abraham जाजा कर दाडी का सामान ले कराा। गाडी का सामान ? गाडी तो गयरेज में हैं इसामान के क्या करोगे आप। लपड़ा। इदरा तेरा कान खोलता हूँ। छी कितनी गंदी बात करते आप जीजाजी छी मैंने दाड़ी का सामान कहा था के गाड़ी का सामान दाड़ी का सामान कहा था मैंने गाड़ी का सामान सुना लाइए दाड़ी दीजे मैं बना के लाता हूँ ने ने मैं सामान लाता हूँ आप दाड़ी बना लीजिए आप दूत पीजिए बहुत थके होगे बड़ा लपड़ा इडियट आ गए ना आते तो हम मर थोड़ी जाते मरें तुमहरे दूश्मन अजी हम जो हम तुम पर मरने वाले हों तु रहा हम जो है तुम पर मरने वाले है चलेजाएँं चले जाएंगा लेकिन फालीह हात नहीं तुम्हें हासिल करने के बाद श Ind кто झाल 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 यह Şu अर निग के जैज शर्पीर निजिर जगाया ओ ही कि गर यह शर्पीप शर्पिछ पेज हर ए Só रटी जलाओ टे लिए लिए लग ते दिए निए दिए लिए अजिया हुआं पुटर बटे कर ढपिई अजिया है झाल पुटो पुटो निय। एड़ी वाड़ी प्टेजसे एको फ्टेजसे एको वा रियरे न एको बाज़ कि आरम झाइप एको टुब करें, एको टुब एको लाति एको बाज़्स, एको एको जागा राएट, एको जा। झाल झाल अरे अब क्यों रो रही हो उसे ऐसा सबग सिखाया कि जिन्दगी भर किसी लड़की की तरफ मुँ ठाकर भी नहीं देखेगा हम तो इसलिए रो रहे हैं कि तुमने उस बैचारी को इतनी बुरी तरह से मारा कि अब वो ठीक से चल भी नहीं पाएगा खुदी तो कहनी थी मारो अब वो बेचारा हो गया वो तो अमने गुस्से में कहा था मैं तो तुम्हें खुशकबरी सुनाने आया था खुशकबरी कैसे खुशकबरी मैंने अपने डैड़ी से तुम्हारी बात भी कर लिये सच साथी क्या कह उन्होंने कहने लगे तुम्हारी पसंद अमारी पसंद वैसे तुम्हारी पसंद बुरी नहीं है वो तो है बड़े समझदार है तुम्हारे बापू अब तुम देखना साथी हम इतने बंठंग के आएंगे कि देखने वाले दंग रह जाएंगे जी नवस्ते जी अधिन रागा तुम्हारा को सूरेज भानुष। तूू। जाले साथू। जी... माइक लेकर आना। पाइप गर में पानी भाओ जा भी पाइप किस ले। पाइप नहीं माइक्रोफोन। सब में मन तो आ गए। अभी फोन किसको कर रहा है। माइक माइक बोलने के लिए। हलो हलो चलू है। भाईयो आज मेरी अपनी पत्नी के साथ हमारी शादी की 25 साल गिरा है इस खुशी के मौके पर आप सबने शामिल होकर हमारी खुशीयों को चार चांद लगा दिये हैं आज मुझे असास हुआ कि अपनी पत्नी के साथ 25 साल गुजारने के इनाम में कितनी बधाईयां मिलती हैं एक पंथ दो काज आज हमारी जिन्दगी की खुशियों में एक खुशी और शामिल होने वाली है हमें कहते हुए बहुत खुशी होती है कि आज हम अपने बेटे राजा की मंगनी की रस्म भी यहीं पूरी करने वाले हैं और ये भी कहते हुए खुशी होती है कि हमारे खांदान की होने वाली बहु इसी मेहफिल में मौजूद है और हम अभी आपसे उसका परीचे करवाएंगे हमारी होने वाली बहु है एक मुनट डाड़ी जी ते रहो जी ते रहो माइक मैं आप सबसे माफी चाहता हूँ अगर मुझसे कोई गुस्ताकी हो जाए मगर मैं आप सबसे और अपने डाड़ी से एक चीज की इजाज़त ज़रूर चाहूँगा कि मैं अपने होने वाले साथी का परीचे खुद कराऊँ इजाज़त है डाड़ी? हाँ, इजाज़त है लेडिज और जेंटलमन हर इंसान अपने लिए एक ऐसा साथी चुनना चाहता है जो उसकी खुशी और गम में बराबर का साज़ेदार हो मैंने भी अपने लिए एक ऐसा ही साथी चुना है जो सिर्फ और सिर्फ राजा से प्यार करता है जो सिर्फ प्यार करता है और वो साथी है ये क्या बात है डाडी राजा अगर ये मजाक है तो उसे यहीं खतम कर दो बे मौका मजाक बहुत महगा साबित होता है डाडी ये मेरी जिंदगी का सबसे एहम फैसला है ये मजाक कैसे हो सकता है फैसला हमने किया था राजा और हमारी मर्जी के बगाएर वो फैसला कोई ने बदल सकता ये सारे मेमान तुमारा चुछोरापन देखने के लिए नहीं बलके ठाकुर सूरजभान सिंग के बेटे राजा और राणा साब की बेटी मधू की मंगने में शरीक होने के लिए आए है वो मधू जिससे तुम प्यार करते हो नहीं डाडी मधू मेरी दोस्त है प्रेमिका नहीं मैंने मधू को कभी उस नजर से नहीं देखा और नाहीं कभी चाहा है मैंने चाहा है तो सिर्फ इस लड़की को और मेरी शादी होगी तो सिर्फ इस लड़की से जिससे मैंने जनम जनम साथने बाने का वादा किया है बीज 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 सुरजबान आज फिर इस हवेले में 25 साल पुरानी कहानी दोर हाई गई है फिर किसी शरीफ इंसान की पगड़ी उच्छाल कर तुमने अपने खमंड के पैरों तरे ड्रॉंतने की कोशिश की है और तोनों बार पगड़ी हमारी मिली तुमहें राना साहब मेरी बात तो सुनिए बैर बंगर आपती जुबान तमहारी जुबान की अहमियत है क्या जो हमसे बात करने के जूरत करे आज हम बोलेंगे और तुम सिर्फ सुनों के इसी चोगट पे इसी चोकट में 25 साल पहले मेरी बेहन ने अपनी जिन्दगी का गलाग हो दिया था और आज मेरी बेटी के साथ भी यह हुआ है बार बार सिर्थ भगवान माफ कर सकता है इंसान नहीं और उभी ऐसा इंसान, मुझ जैसा इंसान जिसके घैरत को तुमने बार बार ललका रहा है थाकुरों के नाव पे तुमें दाखो थाकुर के अउला पही तुम दोगले हो दोगले थाकुर साब, जबान संभाल के बात कीजिए राजा, मैं आज चुप नहीं रहूँगा इस घमंडी ठाकुर को बता देना चाहता हूँ के चूडियां हमने भी नहीं पहन रखी जो इसकी धंकियों से डर जाएंगे कह दीजिए इसे ये जब चाहे अपनी दिल की हसरत निकालने बत्तमीज कुस्तार, तेरी ये हिम्मत के बड़ों के सामने अपनी जुबार चलाएं हमने तुझे सीरे से लगा कर रखा था सर पर बैटने की इजाज़त नहीं दी थी तुमने तो अपना घटिया फैसला सब को सुना दिया अब काल खोल कर हमारा फैसला भी सुन लो इस घर में अगर कोई बहू आएगी तो और राना साब की बेटी मधू ही होगी वह डारी, मैं तो आपको आदर्स पांथा था के प्यार के लिए आपने दुनिया की परवा नहीं की मगर आज मालूम पड़ा के आप कितने खुदकर्ज है आज आप राना की धंकियों से डर कर अपने बेटे के प्यार के दुश्मन मन बैठे अभी तक तो तुमने हमारा हुक्म सुना है अब हमारी चेतावने भी सुन लो उस दड़की के साए से भी तुम दूर रहोगे आपका हुक्म सुन लिया लेकिन मैं अपनी जिन्दगी से दूर नहीं रह सकता सुरजभान तुमारे बेटे का फैसला हमने सुन लिया अब हमारा फैसला भी सुन लो उसके नादानी की वज़ा से अगर हमारी बेटी को कुछ हुआ तो हम तुमारे खांदान की जड़ों को उखार कर भेंग देंगे नहीं राना दोस्त तुम एक बार फिर गलत फैमी का शिकार हो रहे हो मदू दर्वाजा खोलो मदू दर्वाजा खोलो दर्वाजा खोलो बिटिया अपने बुड़े गाखा को कितना रुलाओगी दर्वाजा खोलो मदू दर्वाजा खोलो बेटी ए बगवाद में क्या करूँ मदू मदू दर्वाजा खोलो बिटिया हम तुमारे हर ख्वाइश पूरी करेंगे बिटी जो तुम चाहोगी वही होगा दर्वाजा खोलो मदू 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 बेखी मदू यह क्या क्या मदू तुमने मदू अंकी जे रोन दुना मेरी बिटिया को कुछ ने हुगा इसकी हर तमन हम पूरी करेंगे जाहे हमारे अपनी जान क्यों न चली जाए अंसी काका गाड़ी निकालो अच्छा जल्दी करो तुने अपने गज से ऊंचा देखने की कोशिश की है कुबर्जेंग अपनी बेटी को चारा बनाकर मेरे बेटे के सामने डाल दिया अगर दौलत की इतनी ही हवस्ती तो अपनी बेटी के पाउ में घुंगरू बांदिये होते नहीं ठाकुर साब नहीं इतना नीचा मत दिखाईए कि मैं बिरादरी के सामने नजरे न उठाता बाबा नजरे जुका कर नहीं गर्ष से सर उठाकर कर गई है कि आपकी बेटी ने कोई पाप नहीं किया प्यार किया है इसे देवी देवता उने तपस्या माना है अगर प्रेम करना पाप है तो राधा कृषिन ने भी पाप किया था ठाकुर साब आप मेरे बाबा से नहीं मुझ से बात कीजिए राजा से प्यार मैं करती हूँ छल कर रही है तू तेरी ओकात ही क्या है जो हमारे बेटे से प्यार कर सके एक बात याद रखना लड़की हमने अपने दोस्त राणा साब को वचन दिया है कि उनकी बेटी हमारे घर की बहु बनेगी और हम अपना वचन पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं खून की नदिया भी बहा सकते हैं भूल जा राजा को निकाल दे उसे अपने दिल से अगर उसके आवाज भी सुनाई दे तो कान बंद कर ले ना आपने राजा का स्याहसन मधू का दिल है सिर्फ मधू का सच्चाई तो यह है ठाकुर साब कि राजा पल्लवी से प्यार करता है मधू से नहीं वो मेरे दिल में देपता की तरह विराजवान है साकुर साब, मंदे से मूर्तिया निकाली नहीं जाती हाँ, चुराई जरूर जा सकती है जो आपके दोस्त की बेटी मधू कर रही है कहने तो जाकर उसे कहिए कि वो राजा को भूल जाए, निकाल दे उसे अपने दिल से अगर राजा को कोई भूलेगा तो वो मधू होगी, पल्लवी नहीं चलो वाबा हमारे प्यार को मिटाने वालों की अपनी हस्ती मिट जाएगी साथी मंदिर में शादी के बाद हमारा प्यार इतना पवित्र हो जाएगा की शैतान भी सर चुकाने पर मजबूर हो जाएगा साथी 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 नहीं साथी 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 मेरे साथ चलो कहाँ अगने कुन तयार करकर आया हूँ हम लोग शादी करेंगे अभी इसी वक्त क्या तुमारे घरवाले हमें आश्रवात देने आएंगे उन सब को छोड़कर आया हूँ मैं तुम्हारे पास रिस्तों और दॉलत की हर वो दिवार के राकर आया हूँ जो हमारी मुहपत के बीच आये उन सब को छोड़कर आया हूँ जो दॉलत और जागीर के खमंड में चूर है चलो साथी जल्दी चलो सब को छोड़कर यहां क्या पाने की उमीद में आये हो अपने साथी को अपने प्यार को अपनी जिंदगी को हर चीज के कीमत होती है साथी तुम तो कंगाल होकर आये हो अब तुम्हें यहां कुछ नहीं मिलेगा जाओ लोट जाओ बाबू पलवी तुम तुम जानती हो तुम क्या कह रही हो तुम तो प्यार की पुजारन थी तुम्हें दौलत का लालच कहां से हो गया मेरे प्यार का इस तरह मजाक मत उडाओ पलवी मजाक उडाने की रस्म तो सिर्फ बड़े लोगों में होती है बाबू हम गरीब तो हमेशा हकीकत से टकरा कर अपना सर फोड़ते रहते हैं हमारी जिंदगे की सबसे बड़ी सचाई होती है दौलत जिसके सपने हर गरीब देखता है हमने भी देखे थे लेकिन तुमने चूर चूर कर दिये अब तुम हमें क्या दोगे इसका मतलब तुमने मेरी हैसियत से प्यार किया था मेरी दौलत की चाहती तुम्हें तुम क्या समझते हो तुम्हारी सूरत पर मर्मिटी पलवी सूरतों में क्या रखा है बाबू पलवी को चाहिए सोना चांदी हीरे मोती नौकर चाकर काड़ी बंगला पखवास कर रही हो तुम नाटक कर रही हो मेरे सब्र का इम्तिहान ले रही हो जुआ खेला था हमने लेकिन पासा उल्टा पड़ गया हमने तुम्हें अपने प्यार के जाल में इसलिए फसाया ताकि तुम हमें महलों में रख सको दुनिया भर का आराम दे सको अगर तुम तो हमें जोपनी से निकाल कर बेघर करने आ गए जाओ बाबू अब इस दिल के दर्वाजे तुम्हारे लिए हमेशा के लिए बंद हो गया है यह प्यार की दस्तक से नहीं दौलत की खनक सुनकर यह खुल सकते हैं जूट बोल रही है तु और अदूसरे के दिल को तो खिलाना अचमा बच सकती है लेकिन अपने दिल से नहीं खिल सकती खा मेरे सर पे हाथ रखकर मेरी कसम के तुने मुझ से प्यार नहीं किया पल्लवी ने तुमसे कभी प्यार नहीं किया, सिर्फ तुम्हा इडॉलत से किया था पल्लवी तुन्हे घोर पाप किया है, मेरे दिल को नहीं टोड़ा, एक प्यार के मंदिर को ठाया है भगवान करें तेरे दिल में कभी प्यार पैदा ना हो सब है पगवान हमें माफ कर दो, और हम करते भी तो क्या करते है उमारे साथी की चाग हमारी जिंदगी से कहीं ज्याद अकीमती है तुम क्या समझते हो तुम्हारी सूरत पर मैं में टी पलवी सूरतों में क्या रखा है बाबू पल भी कुछ है ये सोना चांदी, हीरे मोती, नौकर चाकर, काडी बंगला बेशक तुम मेरी महाबत हो, दिल है दिवाना, तुम को ही चाहे, तुम मेरी चाहत हो बेशक तुम मेरी महाबत हो, दिल है दिवाना, तुम को ही चाहे, तुम मेरी चाहत हो बेशक तुम मेरी महाबत हो, है बेशक तुम मेरी महाबत हो बेशक तुम मेरी मेरी महाबत हो, दुम मेरी महाबत हुआ meinाग करने से दुनिया में प्यार होता कहां है इक पल ना देखू तो चैन आये नहीं अब तो दूरी सनम सही जाये नहीं सच मुच तुम मेरी जरूरत हो बेशक तुम मेरी मुखाबत हो है बेशक तुम मेरी मुखाबत हो हो कि चुटा नजरों से यार जीना सकूंगी हो कि चुटा नजरों से यार जीना सकूंगी जखम दिलों के जखम हजार जीना सकूंगी मत आए अगर हसके मैं जाओ मैं दर्द दिल की दावा कहां से लाओ मैं कि ची कभी हैं से नहौनत हो बेशक तुम मेरी मुखाबत हो है बेशक तुम मेरी मुखाबत हो मैंने किया है तुमसे प्यार मैंने किया है तुमसे प्यार करति रहूंगी मैंने किया है तुमसे प्यार करति रहूंगी सारे जहां के आगे मैं खलते कहूंगी मैंने वादा किया मैंने ली पासं चाहूंगी मैं तुमें मेरी दुआ तुम मेरी अमारत हो बेशक तुम मेरी मुहाबत हो है बेशक तुम मेरी मुहाबत हो है बेशक तुम मेरी मुहाबत हो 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 अरे कोई बचाओ मेरी बच्ची को जान ले लो तेरी जान लेकर क्या करूं वसूर तो तेरी बेटी का है जिसने हम ठाकुर हांदानों की नीदे हराम कर दी हैं हमने तो सुनाता कि ठाकुर कभी किसी का इसान नहीं भूलते हैं याद देजिए ठाकुर साहब जिस बच्ची के आप चान लेने पर तुले हुए हैं एक तिन उसी बच्ची ने आपकी जान बचाए थी ठाकुर साहब प्रामी जे सकते हैं हाँ लोगी लो फ्रामी प्राम प्रामी बच्ची वाँ जाँ प्रामी जाँ सुना हाए इस हाँ भामा प्रामी वाल्धा वाल्धा प्रौबरा वाल्दा प्रौटी गुब ये से वी पर लूगे लुगा रवा प्रौबर्से इ। को बेसे ाइ नादान लड़की, आज तुझे मौत के मूँ से बचा कर तेरा कर्ज उतार दिया हमने ए सनो, इस लड़की को इतनी दूर पहुचा दो, जहां इसके बारे में हमारे बेटे का ख्याल तक न पहुच सके अब कहने को बाकी क्या रह गया है, जो कुछ तुमने कहना था वो तो सारी ब्रादरी के सामने कह चुके हो वो मेरी नादानी थी डैडी, मैं सुचता था कि गरीबों के सिर्फ कर छोटे होते हैं लेकिन आज पता चला कि उनके दिल भी छोटे होते हैं मेरे साथ मोहबब नहीं, सौधा किया गया था मगर, मगर अब मेरी आखे खुल चुकी है नहीं राजा, आज तेरी आखो पर पढ़गा पढ़ गया है, इसलिए सच्चा ही नहीं देख रहे हो मामा? मत कहूं मुझे मामा, एक गरीब आदमीचे रिष्टा जोड़कर अपने खांदान का अपमान मत करो जैसी तुमारे डाडी, गरीब पल्लवी की रिष्टे को अपमान समझते हैं ठीक समझते हैं मेरे डाडी तुम्हें अगर पल्लवी की बेवफाई और चालबाजी का पता होता तो तुम कभी ऐसा नहीं कहते पल्लवी न बेवफाई न चालबाज, सिर्फ उसका एक ही दोशेग गरीबी तुमारे साथ चालबाजी करने वाले लोग कोई और है और आना साथ जिन्होंने पल्लवी कब तुमारे टुकड़े करने की धमकी दीती उस वीचारी ने तुमारी जान बचाने के लिए अपने पैर को कुर्बान कर दिया तुमारे सामने जुटा ना डग किया ताकि तुम उससे नपरत करने लगो क्या बगवास कर रहे हो यह मन घंग काहनी कहां जे बना कर लाए हो आपकी भी काहनी सुना निया ठाकुर साब ताकि राजयों को पता चले उसका सगा बाप अपनी चुटी शान के लिए अपनी पेटे को भी बली चड़ा सकता है ठाकुर साब पल्लवी के घर को आग लगा कर उसे पस्ती छोने पे मजबूर किसने के आपके आपके वह कपड़े है जो पल्लवी को आग से बचाते होई जले थे यह क्या बताएंगे राजा यह तो पल्लवी की जान का सउधा करके आये उसकी जान के किमत वस उनकी है ओ भी खुद के लगायों आग से बचाकर राजा प्यार की पुचारन पल्लवी अब तुझे कभी नहीं मिलेगी कभी नहीं मिलेगी बैरी यह सब आपने किसलिए किया क्यों किया यह सब हमने जो राजा साब को वचन दिया था उस वचन की लाज रखने के लिए दोनों खांदानों के बीच की दुश्मनी हमेशा हमेशा मिटाने के लिए इतना भी नहीं सोचा कि आपका अपना बेटा पलवी के प्यार के बिना कैसे जिन्दा रहेगा वचन तो मैंने भी दिया था पलवी को मेरे वचन का क्या हुआ आप होते कोने मेरी जिन्दगी का फैसला करने वाले खुशी दे नहीं सकते तो खुशी छीनने का भी कोई अधिकार नहीं है आपको कितना अभागा हूँ मैं कि आप जैसा इनसान मेरा बाप है बस डैडी बस अग मैं बच्चा नहीं रहा राजा ये क्या कर रहा है तू खबराओ मतमा तुम्हारा बेटा ऐसा कोई काम नहीं करेगा जिससे वो तुम्हारी नजरों में किरचाए मगर मेरा आखरी फैसला सुन्लो जो मेरे प्यार के रास्ते में आएगा वो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन होगा और इस दुश्मनी का फैसला किसी एक की मौत से होगा बेटा मेरे आशिर्वाद हमेशा तेरी साथ है बेटा गरुना तुम्हारी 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 तेरे बाप ने तो तुझे बख्ष दिया लेकिन राना तुझे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे अज॑ जिन्दान थे सफटें है इरी झारीर लेकिन बोड़रे प्रॉबत राप बार स्टेरी बेह λ करा Ciao कर दो थासो भीजर रेकिन बाप प्रॉबत रहाँ घुजर जार रहाँ भाल धुझे को राप कि एफ कर दो कि एफ कि एफ कि एफ कि एफ हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है अजय को अभू पार को अभू दीता है को अ अ कर दो कि भूब है झाल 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 झाल